वेलकम फ्रेंट्स स्वयम में आज कोर्स 508 का एक MCQ टेस्ट सीडूल था और वो है वीक 10 में देखिए वीक 10 में यूनिट 10 का MCQ टेस्ट है और इस में टोटाल 10 कोस्टेंस है तो चलिए हम एटेम करते हैं पहला कोस्टेंस देखिए इन लेशन प्लानिंग वीच वान अब दी फॉलोइग इज पोस्ट लेशन अक्टिविटी और स्टेच 3 अक्टिविटी अप्शन्स देखिए चार अप्शन्स है और इस में सही है अप्शन 2 वर्मिंग आप इच कैरेट आउट नेक्स्ट कोस्टें रिक्रियेशनल नेक्स्ट कोस्टें वीच टीचिंग मेथट इज बेस्ट अन दी थीओरी अफ लर्निंग बाई इनिसीयेशन तो चार अप्शन देख लेजिए एंसर है अप्शन 2 डिमोनेस्टेशन मेथट नेक्स्ट कोस्टें इन वीच मेथट लर्निंग पोसेश इच कॉम्प्लिटली दोमिनेट बाई दी इचर दोर्नि दोमिनेटेशन हैं मेथट नेक्स्ट कोस्टें वीच मेथट सेटS a Finishs a Standart for Performance in Paddha一下 उड और जब जंब सब अढ़्याई इसमें सई हैं में स्हें 7 देवनित प्री लर्निंशन मे üzर्ट नेक्स कोस्टें वीच विच वन अब दी फाल्य है एंसर है option one playing chess chess खेलना दो आदमी का काम है mass program नहीं है next which one of the following is a mass program question number seven is a mass program क्या है obviously sport day sports job होता है तो सारे बहुत सारा आदमी आता है इसलिए mass program है next question number eight choose the correct full form of the term OCD OCD का जो full form है option two obsessive compulsive disorder next question choose the correct full form of ADHD देखिए चार option है answer है option three last question which one of the following explain the calisthenics choose the correct option देखिए चार options है answer है option one तो चलिए हम अभी 10 answer को submit करते है और देखिए 10 साई answer है तो यह था unit 10 course 508 का और इससे पहले जो यूनिट का MCQ test हुआ था unit 1 से unit 9 का उसका सारी वीडियो का link इस वीडियो की description में हमने डाल दिया है आप लोग जोरूर देखिएगा और यह जो MCQ है यह जब course 508 का exam होगा 14 फेबरारी को तो यह MCQ आपका काम आएगा thank you